नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Online study uk में आपका। तो आज हम बात करेंगे उत्तराखंड का इतिहास Part-4। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है तो Part-3 तक हमने काफ़ी अच्छा कंटेंट आपके लिए तैयार किया है आगामी एग्ज़ाम के लिए। अब आते हैं हम पूर्व मध्ययुगीन इतिहास के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें आगे बढ़ने से पहले। तो उत्तराखंड की सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है ये कंटेंट हमारा, ठीक है। तो बढ़ते हैं मौर्यकालीन। मौर्यकालीन आता है पूर्व मध्ययुगीन में, ठीक है। मौर्यकालीन की बात करें तो 324 से 187 ईसा पूर्व, ठीक है, में ये मौर्यकालीन आता है। कालसी के इसके जो स्रोत हैं, कालसी के शिलालेख के अनुसार अशोक जो अशोक साम्राज्य साम्राज्य के उत्तरी सीमा में था, ठीक है। जो कालसी हमारा देहरादून में पड़ता है, चकराता तहसील में, तो ये हमारा अशोक के साम्राज्य में उत्तरी सीमा पर पड़ता था, ठीक है। सम्राट अशोक के कालसी चकराता देहरादून में यमुना नदी के तट पर शिलालेख उत्कीर्ण हैं, ठीक है। सेनापानी का जो स्तूप है शुंगकालीन स्तूप है, ठीक है, शुंगकालीन स्तूप है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है परीक्षा में कि कौन से कालीन है, तो शुंगकालीन स्तूप है सेनापानी का। उसके बाद आता है मौर्योत्तर काल। मौर्योत्तर काल की बात करें तो उत्तर जो अशोक की मृत्यु के पश्चात विदेशी आक्रमणकारियों में यवन प्रमुख रहे, ठीक है, यवन प्रमुख रहे। तो उसके बाद डॉक्टर ए के नारायण के अनुसार जो मिनांडर था, मिनांडर का अभियान इस्मस नदी तक था, ठीक है। ए के नारायण एक इतिहा-, इतिहासकार था, तो इन्होंने इस्मस नदी तक मिनांडर का अभियान बताया, और परंतु यह नदी अब भी विवादास्पद है, इसका कोई प्रूफ नहीं है, ठीक है। इतिहासकार रा-, जो राहुल सांकृत्यायन हैं, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन हैं, इनके शोध के अनुसार जोशीमठ और पांडुकेश्वर के मंदिरों पर ग्रीक कला का प्रभाव देखने को मिलता है। ये किसने कहा? राहुल सांकृत्यायन ने करा, कहा है ये, ठीक है। अन्य विदेशी शक्तियों में शक, पल्लव तथा कुषाणों के नाम उल्लेखनीय है, ठीक है। कुड़िंद शासक, कुड़िंद शासक की बात आती है तो कुड़िंद को हम कुलोन, कुलिंद या कुड़िंद कहा जा-, कहते थे। और डॉक्टर कनिंघम के अनुसार, डॉक्टर कनिंघम जो इतिहासकार हैं उनके अनुसार कुड़िंद कांगड़ा के कुनैत थे, ठीक है, कुड़िंद कांगड़ा के कुनैत थे तथा इनका जो उद्भव स्थान और मध्य हिमालय की निचली ढलानों से मानते थे इनका, ठीक है। टॉलमी मानते थे कि कुड़िंद गंगा के ऊपरी घाटी के निवासी हैं और कुड़िंद शासक हिमालय के जनजाति थे और पर्वतीय भागों में इनका अधिकार था, ठीक है। अमोघभूति जो थे कुड़िंद राजवंश के सर्वाधिक प्रभावी शासक थे अमोघभूति, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण है ये।
जो अमोघभूति थे वो कुणिंद राजवंश के सर्वाधिक प्रभावी शासक था। और ज्वालामुखी के पास एक खेत में यवन सम्राट अपोलोडॉट्स ने तीन मुद्राओं के साथ अमोघभूति की मुद्राएं भी मिली हैं, ठीक है। इसी आधार पर कनिंघम ने इसकी तिथि 150 ईसा पूर्व स्वीकार की है, ठीक है। कुणिंद सत्ता को बताने वाला एकमात्र स्रोत उनकी मुद्राएं हैं, ठीक है। यह तीन प्रकार की हैं कुणिंदों की मुद्रा, ठीक है। अमोघभूति प्रकार की पहली मुद्रा है। अमोघभूति, जो अमोघभूति सबसे प्रतापी राजा थे तो कुणिंद वंश के, और इनकी जो मुद्रा थी रजत और ताम्र मुद्राएं थी। इनकी जो लेखन था इनमें, ठीक है, ब्राह्मी, खरोष्टी, मात्रा ब्राह्मी, ठीक है, मात्रा ब्राह्मी। तो अल दूसरे नंबर की तीन मुद्राओं में से दूसरे नंबर की अल्मोड़ा प्रकार केवल उत्तराखंड में मिलती है। ये ये है मृगभूति या मार्गभूति, शिवदत्त, हरिदत्त और शिवपाली, चार प्रकार की मुद्राएं अल्मोड़ा में मिलती हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है ये भी, ठीक है। चार प्रकार की मुद्राएं मिलती हैं और अल्मोड़ा में, जो अभी ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में है, जो कि यहाँ नहीं है। कत्यूर घाटी में चौवन मुद्राएं मिली हैं इनकी। और उधम सिंह नगर के काशीपुर में, जो गोविषाण बोलते हैं काशीपुर का प्राचीन नाम, गोविषाण में और काशीपुर में कुषाण सम्राट जो वासुदेव द्वितीय के स्वर्ण मुद्राएं प्राप्त हुई हैं, ठीक है। चित्रेश्वर प्रकार तीसरी है चित्रेश्वर प्रकार। चित्रेश्वर प्रकार कुणिंद के अधिष्ठाता देव जो चित्रेश्वर थे और इनका छत्रेश्वर के नाम से भी निर्गत की गई थी, ठीक है। कुषाणों की मुद्राएं उत्तराखंड के तराई भाग व शिवालिक क्षेत्र में भी प्राप्त हुई हैं। कुषाणकालीन मध्य हिमालय में राजा, ठीक है, कुषाणकालीन मध्य हिमालय में जो राजा थे यौधेय, जौनसार वहाँ पर कालाडांडा, जो गढ़वाल क्षेत्र में थे यौधेय, ठीक है। परवर्ती कुणिंद जो थे, परवर्ती कुणिंद पर्वतीय इलाकों में थे। युगशैल का जो वर्षों का वर्षोगण्य गंगोत्री वंश का इसका प्रतापी राजा था, था पर्वती कुणिंदों का, ठीक है। राजा सील बर्मन जो थे कालसी प्रदेश के राजा थे राजा सील बर्मन, जिसमें यमुना के तट पर अश्वमेध यज्ञ किया था सील बर्मन ने, ठीक है। शुंग वंश, शुंग वंश की बात करें तो मध्ययुगीन में शुंग वंश की बात करें तो सम्राट अशोक के बाद मगध साम्राज्य का पतन हुआ, तो उसके बाद मौर्य साम्राज्य के परवर्ती भाग पर शुंगों ने अधिकार कर लिया, ठीक है। मौर्य अशोक के बाद अशोक के साम्राज्य, मगध साम्राज्य का पतन होते ही उसके बाद मौर्य साम्राज्य के मध्यवर्ती भाग पर शुंगों ने अधिकार कर लिया, ठीक है। तो देहरादून के अंबाड़ी गांव में, ठीक है, देहरादून के अंबाड़ी गांव में जो भद्रमित्र थे इनके, तो इनकी मृण मुद्रा प्राप्त हुई है तथा कुमाऊं हिमालय के तराई से प्राप्त सेनापानी स्तूप में भग्नावशेषों में से, ठीक है, शुंग वंश के शासन के संबंध की जानकारी मिलती है। पहले भी बता चुके हैं कि शुंगकालीन थे वो सेनापानी के स्तूप। भरहुत जो स्तूप वेदिका व सांची के द्वार तोरणों के निर्माण भी शुंग काल में ही हुआ है। ठीक है, हिंदी यूनानी यवन आक्रमणकारियों के बारे में बात करते हैं। शुंग काल में ही पश्चिम भारत में जो हिंदू यूनानियों का आक्रमण हुआ तो उसमें उल्लेखनीय राजपुरोहित पतंजलि ने अपनी रचना में किया है। ठीक है, इतिहासकार इन्हें मिनांडर, दिमिट्रिस, युदिडेमस आदि नामों से पुकारते हैं। हिंदू यूनानियों की मुद्राएं जो थी काबुल एवं सिंध की पहाड़ियों से उत्तर प्रदेश के पश्चिमी जनपद तक मिली हैं। ठीक है, यौधेय राजवंश इसके बाद आता है। यौधेय राजवंश कुणिंद के समकालीन ही यौधेय थे। ठीक है, इनके शासकों की मुद्राएं जौनसार यानी कि भाबर देहरादून तथा कालोडांडो पौड़ी से मिली हैं तथा उनके जो शासन की पुष्टि करती हैं जो इसके, ठीक है, यहाँ से पौड़ी, कालोडांडो पौड़ी और जौनसार भाबर क्षेत्र से यौधेय जो कुणिंद के समकालीन थे इनकी मुद्राएं यहाँ से मिली हैं। ठीक है, कुषाणों को कुचलने में यौधेय वंश की मुख्य भूमिका रही। बाड़वाला यज्ञवेदिका जो तृतीय सदी, ठीक है, बाड़वाला यज्ञवेदिका तृतीय सदी का जो निर्माण सील वर्मन नामक राजा ने करवाया था। सील वर्मन को कुछ विद्वान कुणिंद यौधेय भी मानते हैं। तो प्रश्न ये बनता है कि बाड़वाला यज्ञवेदिका का तृतीय सदी का निर्माण किसने करवाया था, तो किस वंश ने करवाया था, या यौधेय राजवंश के सील वर्मन नामक राजा ने करवाया था। ठीक है, ये उत्तर बनता है। तो गुप्त काल आता है। गुप्त काल प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त का था। ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त की है। तो सीमावर्ती राज्यों में इसमें लिखा गया है कि सीमावर्ती राज्यों में समतर, डवाक, कामरूप, नेपाल और कीर्तपुर का उल्लेख हुआ है, जहां के शासक आदि जो कर देकर समुद्रगुप्त को प्रसन्न करते थे। ठीक है, समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त ही चंद्रगुप्त द्वितीय हैं। ध्रुव स्वामिनी की कथा अनुसार चंद्रगुप्त ने खसाधिपति, ठीक है, खसाधिपति को मारकर उसकी राजधानी कार्तिकेयपुर पर अधिकार कर लिया। ऐसा किसने, किसमें है, ध्रुव स्वामिनी की कथा में है। ठीक है, यह नगर यमुना प्रदेश के पूर्व में और नेपाल के पश्चिम में स्थित था। कार्तिकेयपुर इसकी राजधानी थी। ठीक है, इस प्रदेश के पर चंद्रगुप्त से लेकर स्कंदगुप्त तक का अधिकार रहा। इसके बाद यहाँ नागवंश की शासकों ने शासन किया। इसके बाद, ठीक है, गुप्तों के बाद नागवंश आया। गुप्तों के बाद नाग, गुप्तकालीन तीन जो तीन तीसरी और पांचवी शताब्दी लाखामंडल कालसी में खंडित शिलालेख मिले हैं। गुप्तकालीन तीसरे और पांचवी शताब्दी के लाखामंडल में जो खंडित शिलालेख मिले हैं। ठीक है, समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति गुप्त वंश के बाद यादव और नागवंश में काली के आसपास के क्षेत्र में रहे। ठीक है, जो कालसी के आसपास के क्षेत्र में रहे नागवंश के और यादव वंश। यदुवंशी राजाओं का ज्ञान जो मिलता है, यदुवंशियों का पता कैसे चलता है? ईश्वरा का ज्ञान जो ज्ञान ईश्वर की लाखामंडल प्रशस्ति से प्राप्त होता है इनका यादव यदुवंशियों का, ठीक है। स्कंदगुप्त 455 से चार सौ सड़सठ ईस्वी के बाद उत्तराखंड में शासन करने वाले शासक जो थे स्कंदनाग, विसुनाग, असुनाग, ठीक है। गोपेश्वर का जो त्रिशूल लेख है वो जयपति नाग जो असुनाग का है, ठीक है। और गणेश्वर और गुह जो हैं बहा जो बराह त्रिशूल लेख हैं वो उल्लेखनीय आदि हैं, ठीक है। मध्य हिमालय क्षेत्र के नागवंश के अस्तित्व का पता चलता है वो छठी और सातवीं शताब्दी में। त्रिशूल लेख जो गोपेश्वर गढ़वाल चार नाग नरेशों के नाम है इनमें। त्रिशूल लेख जो गढ़वाल में चार ना, चार नाग नरेशों के नाम हैं, ठीक है। इनमें से स्कंदनाग, विभुनाग, असु अंशुनाग, गणपति नाग। जो नागवंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? गणपति नाग, ठीक है। इन चारों के त्रिशूल गोपेश्वर चमोली से प्राप्त हुए हैं त्रिशूल अभिलेख में, ठीक है। हर्षवर्धन का शासन आता है उसके बाद नागवंश के बाद हेनस्वांग ने अपनी यात्रा का विवरण यमुना नदी के पश्चिमी ढलान से लेकर काली गंगा तक के उत्तराखंड के प्रदेश की सुरुग्न जनपद यानी कि सुरुग्न जनपद ब्रह्मपुर और गोविषाण जनपद के रूप में की है। गोविषाण में उत्तर का ये काशीपुर, ठीक है, में किया है। इन तीनों राज्यों में हर्षवर्धन का शासन था, तीन में, ठीक है, सुरुग्न जनपद, ब्रह्मपुर और गोविषाण। तो राहुल सांकृत्यायन के अनुसार क्या है कि तिब्बत सम्राट इस स्त्रोत्र गोम्पो छह सौ उनतीस से छह सौ सैंतालीस ईस्वी ने अपनी शक्ति का विस्तार चीन और नेपाल तक बढ़ाया था, लेकिन स्थायी सफलता वह प्राप्त नहीं कर सका, ठीक है। अब पलेठी और तालेश्वर के शिलालेख, पलेठी और तालेश्वर के जो शिलालेखों में पौरव नरेश के प्रमाण मिलते हैं जो उत्तराखंड के दक्षिणी और पूर्वी भाग पर शासन कर रहे थे। हर्ष के पश्चात मध्य हिमालय यानी कि 648 से 750 ईस्वी चीनी यात्री हेनस्वांग 624 के यात्रा वृत्तांत के अनुसार, ठीक है, 624 में उसने अपने यात्रा वृत्तांत में लिखा है कि हर्ष के अधीन यह तीन राज्य थे। कौन से? शत्रुघ्न राज्य, पौरवों का ब्रह्मपुर राज्य, ठीक है, पौरवों का ब्रह्मपुर और गोविषाण राज्य, ठीक है। इनमें से गोविषाण काशीपुर को भी बोलते हैं, उनका प्राचीन नाम है, ठीक है। उज्जैन ग्राम काशीपुर यानी कि गोविषाण के आसपास दुर्ग है जिसमें इस स्थान की पहचान, इस राज्य की पहचान हुई है गोविषाण की, ठीक है। कार्तिकेयपुर राजवंश, ठीक है, ऐतिहासिक राजवंश है ये, तो 780 से 1050 ईस्वी तक इसने राज करा। कार्तिकेयपुर राजवंश की राजधानी जोशीमठ चमोली के दक्षिण में स्थित है यह, ठीक है। इसका विस्तृत जानकारी हम इस अगले वीडियो में देंगे। अभी हम संक्षिप्त में आपको बता देते हैं कि कार्तिकेयपुर राजवंश की राजधानी जोशीमठ चमोली के दक्षिण में थी। लक्ष्मीदत्त जोशी के अनुसार कार्तिकेयपुर के राजा मूलतः अयोध्या से थे, ठीक है।
एल डी जोशी जी बताते हैं। तो कार्तिकेयपुर राजवंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और इस राज्य के वंश के अभिलेख पांडुकेश्वर, कंडारा, ठीक है, पांडुकेश्वर, कंडारा, बागेश्वर आदि स्थलों से प्राप्त हुए हैं। इसके कम से कम तीन परिवारों ने 700 से 1050 ईस्वी तक उत्तराखंड के विशाल भूभाग पर शासन किया। सलोड़ादित्य जैसे प्रतापी राजा इसी राज्य के राज राजवंश के रा, राजा थे। और कला का जो विकास भी इसी काल में हुआ वह वस्तु तथा मूर्तिकला के क्षेत्र में उत्तराखंड का यह स्वर्ण युग कहा जाता है। तो मूर्तिकला व मूर्तिकला व वस्तु वस्तु आदि ये कला के क्षेत्र का स्वर्ण युग उत्तराखंड में कब कहा जाता है? तो ये कार्तिकेयपुर राजवंश को के काल में ही कहा जाता है, ठीक है। तो लगभग 300 वर्षों तक शासन करने के बाद यह राजवंश अपनी राजधानी कुमाऊं से कत्यूरी घाटी में बैजनाथ बागेश्वर ले आया, ठीक है। उसके बाद कार्तिकेयपुर राजाओं की जो इष्टगणदेव जो थे, इष्टगणदेव कार्तिकेय थे, इष्टदेव, ठीक है, इष्टदेव जो थे कार्तिकेय थे। और वैद्यनाथ वैद्यनाथ यानी कार्तिकेयपुर की स्थापना वहाँ पर वहीं पर हुई, वैद्यनाथ में ही। ब्रह्मपुर का पतन 675 ईस्वी के आसपास हुआ था, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, और बने रहिए नेक्स्ट वीडियो में पाने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल Online study uk को, और हम इसमें आपको उत्तराखंड की पूरी जानकारी देंगे और हिंदी के हम part by part as per syllabus हम उत्तराखंड PCS और Uttarakhand UKSSSC का जो सिलेबस है उसके हिसाब से हम सिलेबस करवाएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। Thank you. जय हिंद, जय उत्तराखंड।